बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। Welcome back nursery class once again to the maths lesson. I hope you are prepared and ready for the lesson and you are prepared with all the concepts previously done. Dear teachers, I hope कि आपने आज के लेसन से पहले वाले कनेक्टेड दो लेसन्स बच्चों को बहुत अच्छी तरह करवाए होंगे और आज के लेसन के लिए हस्ब मामूल आपने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में से ये तमाम चीज़ें डाउनलोड कर ली होंगी जो इस लेसन की रिक्वायरमेंट है। तो अगर बच्चे मेरे साथ हैं और लेसन देख रहे हैं तो चलें बच्चों लेसन शुरू करते हैं। और जिनको याद है कि हमने पिछले दो लेसन्स में कौन सा कॉन्सेप्ट किया था तो वो ज़रा हाथ खड़ा करें और बताएं कि आज उस लेसन का कौन सा डे है। डे नंबर थ्री, शाबाश। और डे नंबर थ्री पे हम क्या करते हैं, कौन सी स्किल्स का इस्तेमाल करते हैं? रीडिंग एंड राइटिंग का। Very well done, I am very proud of my children. अब उनको याद हो गया है कि हम डे थ्री पे कौन सी स्किल्स का इस्तेमाल करते हैं। इसका मतलब ये है कि आज का ई एल ओ भी आपको पता होगा और हम ई एल ओ कौन सा डिस्कस कर रहे हैं, लेंथ का, यानी how long something is. और हम जो कंपैरिजन कर रहे हैं from long, longer and longest, आज उसका लेसन नंबर थ्री है। So let's see what is the lesson about. It's about application of long, longer and the longest. So आज हम अप्लाई करेंगे, that means आज आप कुछ राइटिंग करेंगे, कुछ कलरिंग करेंगे और ख़ुद से जो अभी तक हमने सीखा है उसको रिपीट करेंगे। तो सबसे पहले चलते हैं और ये मुझे बताएं कि मैंने कल आपको या पिछले लेसन में आपको कौन सा होमवर्क दिया था, कुछ याद आया किसी को? चले अभी आप वेट करें, मैं आपको एक एक करके तस्वीर दिखाऊंगी स्क्रीन पे। आपने अपनी तवज्जो स्क्रीन पे रखनी है और जब मैं क्वेश्चन पूछूं तो आपने हैंड रेज करके टीचर को उसका आंसर देना है। So what do you see on the screen now? It is a picture of a bed. तो कल इस बेड से रिलेटेड आपको कौन सी Activity दी थी मैंने? आपने बेड की लेंथ मेजर करनी थी और वो लिख के लेके आनी थी। तो डियर टीचर्स, बच्चों से पूछें कि किसके टेबल की क्या लेंथ है और घर में जो है उन्होंने अपने कितने बेड्स की जो है वो लेंथ को मेजर किया है। इसके साथ साथ आपको एक और टास्क था कि आपने अपने घर में मौजूद सोफे की लेंथ को भी मेजर करना है कि how long it is, ठीक है। और इसके बाद आपने मेजर करना था अपने घर का डाइनिंग टेबल कि वो कितना लॉन्ग है। और उसके बाद आपने चेक करना था या टीचर से पूछना था या अपनी मामा बाबा से पूछना था कि इन तीनों में से which one is long, which one is longer and which one is longest. और ये आपने ऑर्डर में इंफॉर्मेशन स्कूल लेके आनी थी। जो जिन्होंने किया है शाबाश, जिन्होंने नहीं किया कोई बात नहीं, वो आज कर सकते हैं। Activity जो है पिछले लेसन में मौजूद है, आप उसको फॉलो कर सकते हैं। तो अब हम बढ़ते हैं आज के लेसन की तरफ। और आज का जो सबसे पहला टास्क है वो है कि आप अपनी बुक के पेज के ऊपर काम करेंगे। तो अपने बुक के पेज को ज़रा गौर से देखिए, स्क्रीन पे आपको नज़र आ रहा है।
हाँ जी, वही ई एल ओ और वही टॉपिक कि हमने आज अप्लाई करना है, यानी आज हमने लॉन्ग, लॉन्गर, लॉन्गेस्ट के कॉन्सेप्ट के ऊपर कुछ कलरिंग करनी है और उसके बाद गिवन लाइंस के ऊपर उनके स्पेलिंग्स भी लिखने हैं, क्योंकि हम स्पेलिंग्स की भी साथ साथ प्रैक्टिस कर रहे हैं। So dear teachers, pause this video, बच्चों से कहें कि ये पेज का सेक्शन कंप्लीट करें, थोड़ी सी कलरिंग है, थोड़ी सी राइटिंग है, and make sure that they are recalling the spellings of long, longer and longest by themselves. So please pause it and I am waiting here. Page complete करने के बाद अब आपका अगला टास्क क्या है? सबसे पहले तो एक दूसरे को दिखाइए कि आपने किस किस तरह की कलरिंग की है और शेयर करें अपने काम को, क्योंकि इसके नीचे जो टास्क दिया हुआ है वो टीचर ने आपको कहा होगा कंप्लीट करने के लिए। तो जब ये काम कंप्लीट हो जाए तो आप, मुझे पता है, वो रैप अप की Activity के लिए बहुत एक्साइटेड है, क्योंकि आज की रैप अप की Activity बहुत इंटरेस्टिंग है और उसके लिए आपको आउटडोर जाना है। सो जल्दी से होमवर्क मेंशन कर लीजिए कि आज आपने क्या करना है। होमवर्क में सबसे पहले आपके लिए Worksheet है जिसमें आपने ऑब्जेक्ट्स को आइडेंटिफाई करना है और उसमें से जो सबसे लॉन्गेस्ट है उसका नंबर गिवन बॉक्स में लिखना है। ये क्लास टीचर आपको एक्सप्लेन कर देंगी डिटेल में कि और क्या करना है। एक तो Worksheet ये और इसके साथ साथ एक्स्ट्रा प्रैक्टिस के लिए भी एक और Worksheet जिसमें आपने पहले तो आइडेंटिफाई करना है लॉन्ग, लॉन्गर, लॉन्गेस्ट और उसके बाद एक आखिरी बॉक्स जो खाली है उसमें आपने अपनी मर्जी की कोई चीज़ ड्रॉ करनी है, लेकिन कॉन्सेप्ट वही लॉन्ग, लॉन्गर एंड लॉन्गेस्ट का। तो अब बढ़ते हैं आगे और आज का ई एल ओ रिवाइज करते हैं। टीचर्स प्लीज़ मेक श्योर कि आप बच्चों की डायरी में, अ, या पेरेंट्स को किसी तरह इस होमवर्क का प्रॉपर तरीके से कम्युनिकेट कर दीजिए कि बच्चों ने क्या करना है। So the E L O was about the length of different objects. तो आज जो मैं आपके लिए रैप अप की Activity लेकर आई हूँ उसके लिए आपको जो मटेरियल चाहिए उसको स्क्रीन पर देख के आप बता सकते हैं क्या है। Yes, these are colourful chalks. तो चॉक से आज हम क्या Activity करने लगेंगे? सबसे पहले तो आप या तो क्लास के बाहर कॉरिडोर में या कहीं प्ले ग्राउंड में जहाँ पे आपको, अ, साफ सुथरा फर्श मिले, आप खुद भी साफ कर सकते हैं, not a problem, वहाँ पे आपने फ्लोर पे कुछ ड्राइंग्स करनी है चॉक से, जैसे कि आपको तस्वीर में नजर आ रहा है। ये मैं आपको आइडिया देने के लिए तस्वीर दिखा रही हूँ। This little, uh, child has drawn some buildings. ये देखिए उन्होंने बिल्डिंग ड्रॉ की है मुख्तलिफ लेंथ की फ्लोर के ऊपर, और वो खुद से सुपरमैन की एक्टिंग कर रहा है ज़मीन के ऊपर लेट के। ये तो मैंने आपको आइडिया के लिए दिया था। आपने इसी तरह ही डिफरेंट अपनी मर्जी से कलरफुल सी बिल्डिंग्स ड्रॉ करनी है, लॉन्ग, लॉन्गर एंड लॉन्गेस्ट, और उसके साथ आपने अपने, अ, कोई गेम खेलनी है। टीचर्स आपने बच्चों से Activity करवानी है, उनसे डिस्कस करना है। चाहे तो लॉन्ग, लॉन्गर, लॉन्गेस्ट के फ्लैश कार्ड्स दे दें या उनको बोर्ड्स दे दें कि उस पर राइटिंग कर लें। मेक श्योर कि आप इस प्रैक्टिस, अ, को जो है वो इंजॉय करें Activity को, और घर जाके भी अपने पेरेंट्स के साथ शेयर करें। So I hope the wrap up activity would be exciting and after day 3 You are very much familiar with the concept of long, longer and longest. Thank you very much dear teachers. Children को, बच्चों को बाहर ले जाइए, वो बहुत बेताब होंगे। Perform the wrap up activity and ensure the concept has been learned. Take care and Allah Hafiz.